तो इस शो में एक बात तो साफ हो गई, <clears throat> जो तमाम तरह की आशंकाएं थी भाऊ को लेकर के, मुंबई को छोड़ कर के दिल्ली आने को लेकर के, वो तो सब मिथ्या हैं। कारण सीधा सा है, भाऊ की बेटी डिफेंस मिनिस्ट्री में है, डिफेंस सेक्टर में है, उनका तबादला हुआ है, उनको दिल्ली की पोस्टिंग मिली है और जाहिर है पूरा परिवार दिल्ली आया है। भाऊ, आज थोड़ा सा समय है हमारे पास, तो चालीस मिनट पर शो ख़त्म कर देंगे, तो अभी बारह मिनट हैं। इन बारह मिनट में मैं ये चाहूँगा कि थोड़ा सा अपने जन्म के बारे में, शिक्षा दीक्षा के बारे में और उसके बाद मुंबई में जो आपकी अपकमिंग हुई है और पत्रकारिता और लेखन की तरफ आपका जो झुकाव हुआ है, उसके बारे में हमारे दर्शकों को ज़रूर बताइए। बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं।
देखो, जिसको लालबाग गिरणगांव बोलते हैं, यानी मुंबई खड़ी हो गई तो टेक्सटाइल मिल के कारण खड़ी हो गई। तो वो जो टेक्सटाइल एरिया था, यानी पुराने ज़माने में वो तो जंगल था, वो ज़मीनें दी गई, वहाँ इतने उद्योग खड़े हो गए, तो पहली इंडस्ट्री टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी। तो वो जो इलाका बोलते हैं परेल, लालबाग, मिडिल मुंबई जो थी, तो वहाँ ही हमारा जन्म हुआ था। बाद में अब जिसको प्राइम लैंड बोलते हैं, कांदिवली वगैरह, गोरेगांव, या वो तो हम स्कूल में थे, पिकनिक को जाते थे वहाँ, पिकनिक को पवई वगैरह है तो हम पिकनिक को जाते थे।
<laughs>
अब तो वो पॉश एरिया हो गया, बड़े बड़े टावर खड़े हो गए। तो मुंबई में जन्म हो गया, मुंबई से ही हम है और बहुत लोअर मिडिल क्लास में मेरा जन्म हो गया। मैंने आर्किटेक्चर तीन साल किया, आर्ट्स किया, डिप्लोमा इंजीनियरिंग भी किया और एक समय ऐसा ध्यान में अगर मैं स्टूडेंट मूवमेंट में था तो कोई यूनिवर्सिटी मेरी एग्जाम नहीं ले सकती, तो सब आधा अधूरा छोड़कर मैं पत्रकार बन गया।
जी जी।
यानी उस वक्त मैं इस मराठा पेपर जो था वहां जाके hand write hand written statement देता था हमारे स्टूडेंट मूवमेंट, तो वो लोग बोले अरे अच्छा लिख लेता है तू, पत्रकार क्यों नहीं बनता? तो पीछे पड़ गया, मैं पत्रकार बन गया। मूवमेंट में था, स्टूडेंट था, मूवमेंट मूवमेंट से पत्रकार बन गया। लेकिन पत्रकार बनने के बाद सीरियसली बना पत्रकार, सीरियसली बना। यानी हमारे हमको कोई कोर्स नहीं था उस वक्त, सीनियर्स थे, उनकी लाते खाकर घुसदे खाकर हम पत्रकार बन गए, क्योंकि कान पकड़कर जो गलतियां दिखाते थे वो असलियत में सीनियर थे, जिस ढंग से समझा।
जी जी।
आज जो कुछ मैं हूं तो वो सब सीनियर्स थे हमारे। यानी तीन तीन बार एक आर्टिकल लिखकर लेते थे, एक मेरा पहला आर्टिकल मैं बता दूं आपको, पहले पहला आर्टिकल तो मुझे समझ में नहीं आता है बड़े बड़े लंबे आर्टिकल लिखते कैसे।
जी जी।
तो रामभाऊ उडगी करके हमारे सीनियर थे, न्यूज़ एडिटर थे, उनको मैंने पूछा कि मुझे भी आर्टिकल लिखना है तो क्या करूं? बोले किस पर लिखेगा? तो बोला आप बताइए। तो बोले न्यूज़पेपर पढ़ के आ जाओ, चार पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़ बताओ मुझे। तो मैंने बता दिया।
हुँ, हुँ।
तो उस वक्त इंदिरा जी ने पार्लियामेंट बर्खास्त किया था, लोकसभा बर्खास्त की थी, वो उसको चार दिन हो गए थे। तो मैंने बोला ये मुझे सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़। तो बोले जो इंदिरा जी ने किया वो सही है या गलत है? तो मैंने बोला गलत है। हाँ गलत क्यों है लिख दो। तो बोले क्या लिखो?
जी।
अरे गलत क्यों है लिखो, उसका तुम्हारा जो कुछ सोच है वो लिखो। तो मैंने रात को मेरी ड्यूटी खत्म होने के बाद कम से कम डेढ़ घंटा बैठ के दो फुल्सकेप पेपर लिख के और सुबह उनको दे दिया। तो उन्होंने पढ़ा और लाल शाही लाल इंक में उन्होंने उस पर इतने रंगोली डाल दी और बोले पढ़ो अभी और रिराइट मत करना, ये सब जो मैंने लिखा है वो फिर से नई तरीके से लिखो। मैंने फिर एक दो दिन गए उसमें लिख के दे दिया। तीन बार उन्होंने मुझे ऐसा रिराइट करने को बोला और जब चौथी बार उनको दिया तो इतने खुश हो गए, मुझे आलिंगन दिया और बोले क्या बढ़िया लिखा है, क्या बढ़िया लिखा है। अरे मैं भी इतना अच्छा नहीं लिख सकता। तो मैंने बोला कि ये कभी छपवा सकते हैं? बोला मूर्ख, टाइम तो निकल गया, अभी आठ दिन हो गए, न्यूज़ तो बासी हो गई। लेकिन वो मेरा पहला आर्टिकल था जो मेरे गुरु थे उनको पसंद आया, लेकिन वो टाइम बार हो गया था।
हुँ।
तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि लिखते रहो, नए बच्चे हैं उनको बोलता हूँ कि अपने आर्टिकल पर इतना प्यार मत करो कि ये तुम्हारा इकलौता बच्चा है, आपको बहुत बच्चे होने वाले, तो वो लिखते रहो। वो एक एक बात उन्होंने इस ढंग से समझाई है। वो थे। और पुष्पा तिलोककर अभी अभी उनका देहावसान हो गया, वो हमारी कलीग थी। वेंकटेश आत्माराम सावंत थे, वेंकटेश राजुरीकर थे, बढ़िया लोग थे, ये बढ़िया लोग थे कि जिन्होंने ऐसा सिखाया है जिसकी कोई फीस नहीं थी और फीस दे भी नहीं सकते।
बिल्कुल सही है।
इतना बढ़िया सिखाया है कि दुनिया की तरफ। और उन्होंने एक बात और बोली कि किसी की नकल मत करो, अपनी एक स्टाइल डेवलप करो। ये सबसे मुझे लगता है बढ़िया बात वो है कि मेरी नकल मत करो, तुम अपनी एक स्टाइल डेवलप करो। आजकल कौन सिखाता है, कौन सिखाता है?
सही बात।
लेकिन भाऊ जो आपका स्टाइल है और जिस तरीके से आप किस्से कहानियों का संदर्भ देते हुए बहुत रोचक तरीके से अपनी बात को पहुँचाते हैं दर्शकों तक। बहुत सारे दर्शक तो मतलब आज की तारीख में केवल भाव को सुनना चाहते हैं और ये बहुत बड़ा सच है। ख़ास तौर से जो यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं, ठीक है, सबकी अपनी फ़ैन फॉलोइंग है, सबके अपने सब्सक्राइबर हैं, फॉलोवर हैं, लेकिन हर चैनल पर लोग आपको पूछते हैं। अभी मेरे पास मैसेज आया संजय दीक्षित का 4-5 दिन पहले कि भाव कहाँ है, मेरे दर्शक पूछ रहे हैं कि भाव के वीडियो नहीं आ रहे हैं। तो मतलब जहाँ-जहाँ आप अपीयर होते हैं, वहाँ-वहाँ के दर्शक अगर आप अपने चैनल पर भी नहीं आ रहे हैं, तो वो पूछने लगते हैं। मुझसे लगातार पूछ रहे थे मेरे इनबॉक्स में कि भाव क्यों नहीं आ रहे हैं, तो कुछ को मैंने जवाब दिया, मैं बहुत खोल करके नहीं बता सकता था कि भाऊ अ, कहाँ इस समय व्यस्त हैं या किस कंडीशन में हैं। पर भाऊ ये जो लोगों का प्यार है, ये जो आपके प्रति भरोसा है लोगों का, ये कोई रातों-रात तो पैदा होता नहीं है किसी के प्रति। और मैं ये भी जानता हूँ कि जो मुख्य धारा का मीडिया है उसमें कभी आपकी एंट्री नहीं होने दी गई। कई तरह के लोग होते हैं जो अ, आपके लिए बाधा बनते हैं, लेकिन जहाँ तक मैं जानता हूँ आपने इतनी पुस्तकें लिखी हैं, आपको इतना अब एक गौरव है, एक इतना सम्मान है आपका। कैसा लगता है कि इतनी बाधाओं के बावजूद कम से कम आज जब आप 72-73 साल के हैं, तो वो वास्तविक सम्मान आपको मिला है, जिसके आप हकदार थे आज से 20-30 साल पहले। देर से ही सही, लेकिन वो एक सम्मान मिला है कि चारों तरफ से एक प्रेम की अ, बौछार जैसी है आपके ऊपर।
बिल्कुल, देखो ये क्या होता है, ये आपने कहा सही, एक बात आपको समझा दूं। मैंने मेरी बच्ची का जिक्र किया था, तो मैंने मैंने उसमें बोला कि मैंने उसको पढ़ाया है, उसको स्टडी करने को सिखाया है। वो वो मेरा बोलना गलत है। क्यों गलत है आपको बता दूं। उसको कैसे सिखाना है वो पहले उसने मुझे सिखाया, तो वो क्या समझती है वो जब मैं समझ पाया तब मैं उसको सिखा पाया। हम लोगों को अगर कुछ बताना चाहते, सिखाना चाहते, तो हमको एक बात समझनी चाहिए। अब देखिए, कोई देहात का, गांव का, बिल्कुल छोटे गांव का इंसान है, वो दिल्ली में पहुंच जाए और 40 मंजिला 50 मंजिला इमारत के नीचे खड़ा हो जाए, तो हम ऊपर से बोलेंगे आ जाओ ऊपर, तो उसको लिफ्ट तक या सीढ़ियों का पता नहीं होता, तो हमको नीचे आना पड़ेगा, हमको नीचे आना पड़ेगा, हाथ से पकड़कर उसको लिफ्ट के पास लेके जाना पड़ेगा, सीढ़ियों के पास लेके जाना पड़ेगा।
बिल
जो व-, हमारा श्रोता होता है, पाठक होता है, वो भी इसी ढंग का है। उसको सब, उसको समझने की कोशिश करो तो आपको समझाता है कि वो कैसे समझता है। तो बाद में मैं छोटी-छोटी कहानियां बोल देता हूँ, जो कहानियां उन्होंने कहीं ना कहीं सुनी है, कहीं ना कहीं सुनी है, तो वो कहानी उनको समझ में आती है। बाद में हम उसमें पॉलिटिक्स डाल देते हैं तो वो बिल्कुल समझ में आ जाती है। तो मेरा तरीका पॉलिटिकल लैंग्वेज का नहीं है, मैं पॉलिटिकल साइंस की लैंग्वेज इस्तेमाल ही नहीं करता। मैं रोजाना जिंदगी की जो हमारी भाषा है उसका इस्तेमाल करता हूँ और लोगों को बिल्कुल पता चलता है। अरे हम दुनिया में सबसे, सबसे अच्छा भाषाविद कौन है आप मानते हो? मैं चैपलिन को मानता हूँ, चैपलिन को मानता हूँ, जो कभी बोला नहीं पर्दे पर, लेकिन महाराज हमारे देश के या अफ्रीका के हो या साउथ अफ्रीका के हो या अरेबी हो या यूरोपियन हो, सबको चैपलिन समझ में आता है। वो कम्युनिकेशन की भाषा होती है, क्योंकि वो कुछ दिखाना समझाना चाहता है और लोग समझ लेते।
बिल्कुल, बिल्कुल।
शब्द का मतलब ये होता है, भाषा का मतलब क्या है? भाषा एक, अ, हमाल है, कुली है, जो कुछ आशय उठा के वहां तक पहुंचाने के लिए, इससे भाषा ज्यादा कुछ नहीं होती। शब्द या भाषा क्या होते हैं? हमाल होते हैं। वो हमाल होता है, कुली होता है कि कुछ मेरे मन में आशय है, वो उठा के सामने वाले तक पहुंचाना, उतना ही मतलब है। वो बड़ा पालकी, पालकी जैसा उठा के लेके जाए या कंधे पर उठा के लेके जाए, उससे मतलब नहीं है। तो हम लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं और शायद इसलिए लोग पसंद करते हैं कि उनको उनकी भाषा में कुछ समझ रहा है।
बिल्कुल। भाऊ बहुत-बहुत धन्यवाद आपका, आपने इतना समय निकाला और यहाँ चूँकि मुंबई से थोड़ी-सी ठंड ज़्यादा रहती है, अभी तो नहीं, पर जैसे-जैसे सर्दी का मौसम आगे बढ़ेगा, तो यहाँ कड़ाके की ठंड पड़ेगी, तो अपना ध्यान रखिए और नातिन का भी ख़ास तौर से ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि <chuckles> वो तो दिल्ली के वेदर से बिल्कुल ही अपरिचित है, तो उस लिहाज़ से उनका बहुत ध्यान रखना पड़ेगा।
जरूर। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
भाऊ बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत जल्दी मिलते हैं, अगले हफ़्ते कोशिश करते हैं।
नमस्कार। और सब श्रोताओं को भी धन्यवाद और बहुत जल्दी अच्छी तरीके से मैं पेश, पेश करूंगा कुछ खातिर।
बहुत-बहुत धन्यवाद भाऊ, थैंक यू सो मच। नमस्कार।